बहुत हुए महिलाओं पे अत्याचार अब की बार मोती सरकार कहा हैं इतने देश में यूपी में दिल्ली में समझे गए महिलाओं पे अत्याचार हो रहे हैं यूआ बेरोजगार हैं महिगाई चरम सीमा पर हैं से लेने 400 से 1100 कर दिया कहां तरक्की है कहां तरक्की है ये सब्सक्राइब करने का प्रियास भारतिय जनता पार्टी के द्वारा किया जाता रहा है परदान मंद्री पहले की सरकारों ने बनाएता है और यह अडानी है और अंबानी का कट्टू है उनको बेशते जा रहा है एक एक चीजों को जनतंतर को बचाना है लोगतंतर को बचाना है जो आज सत्ता में बैठे लो कि बीजेपी के पार्षद बीजेपी के सांसद उनके उपर किसी के वर कोई केस नहीं है वो उनके उपर जो केस है उनको तो सजा सुनाएं उनको तो जेल में बंद करें उनकी सदसेट तो थैंसल करें आफ मादी पार्धार मंतिरी उनका पूरा पूरा मंदल सत्ता है जा रहे हैं दिना को और बड़ी बड़ी धरोवर थी, वो बेश दी, तो ये कैसा परधानमंद्री है, पहले की सरकारों ने बनाये थे, और ये अडानी और अम्बानी का टटू है, उनको बेशते जा रहा है एक एक चीजों को, देश को बरवाद कर दिया, आज हम इन्होंने LIC का एक ऐसी वो थी, जिसको कहते थे, कि जीने के बाद भी और जीवन में भी, तो आज वो LIC भी बेश दी, SBI जो सरकारी बैंक ता, वो भी, उसका पैसा सारा अडानी को दे दिया, एक देश का, कोई छोटा सा घर लेता है न, अपना, वो थोड़ा लोन ले लेता है, उसके घर को सील करने आ जा करजे में जा चुका है, उनको अडानी अबानी को पैसे दे के और माप परें, उनको भगाते हैं, बगोरों को, और हमें करजे में डुबोते जा रहे हैं, हम सवाल, राहूल गांदी ने एक सवाली तो पूछना चाहा था, कि जो सत्ता में बैठी सरकार है, उनसे एक सवाल कि जो अडानी का, जो LIC का, RSBI का पैसा है, उसी के बारे में जवाब तो माँग रहेते हैं, क्योंकि उनके पास जवाब नहीं है, वो करप है, इसलिए उनकी सदसेता कैंसल करी, इसलिए उनको सजा सिलाएगी, कम से कम एक घंटे की, एक दिन की सजा होती है, और जादे सजादी, यह सब मिले हुए है, राहूल गांदी कह रहे हैं, उनको सत्ता का लालज निया, सत्ता का लालज होता ना, तो दो साल परदानमंतरी बन जाते, उन्होंने बनमोन सिंग को परदानमंतरी बना, उनको सत्ता का लालज निया, उनको देश की तकलीव है, देश की सब्सक्राइब कर दिया कहां तरक्की है कहां तरक्की है यह देश का परदार मंतरी नहीं देश चला सकता है इस्तीफ़ा दे दे बगवान राम तो बगवान राम ने तो अपनी राज्य में एक दोबी के कहने SAYiter वो था राम मुणा and and King ऑपने ऊपनी कुर्सी को भी उसने अपने भाई को समर्प méda और यह तो चिपका बैठा हुआ है कुर्सी पर देश को जनता की कोई परजा की को तुष कुछ कुछ को आपने जानता हो दोस्तों ना je सम 진행 समय बाद यह पिछले आट सालों में तहरा कि जंता के दुआरा चुनी हुई सरकारों को गिराने का काम भारतिय जंता पार्टी ने किया है सत्ता के मठा दीशों ने लोकतंत्र की छवी को धुमिल करने का प्रियास किया है वो लोकतंत्र जो भारत का लोकतंत्र जो विदेशों में जिसको कहा जाता था खुबसूरत लोकतंत्र है, उसकी खुबसूरती की हत्या करने का प्रियास भारतिय जंता पाटिय के द्वारा किया जाता रहा है। संसद में अगर कोई संसद बोले सच बोले तो माइक बंद कर देंगे केस दर्ज कर देंगे केस आप पर क्यों नहीं दर्ज होता जब आप विद्वा मा बोलते हैं केस आप पर क्यों नहीं दर्ज होता जब आप विदेशों में जाकर कहते कि मैं अभावागा हूं मैं भारत मे पैदा हुआ देगे इनके लोग कुछ भी बोलें कुछ भी करें कोई केस दर्ज नहीं होता लेकिन सेवेदारिक संस्ताई ED, Income Tax, CBI इनको हातों की कटपुतली बना कर जो कॉंग्रेस के नेताओं पर छापे पड़वाये जा रहे हैं ये लोगतंत्र की हत्या नहीं तो और क्या है हम कह रहे हैं कि आप कानून अपना काम करें लेकिन निश्पक्ष और स्वतंत्र होकर सेवेदारिक संस्ताई अपना काम करें लेकिन निश्पक्ष और स्वतंत्र होकर लेकिन आज हम देख रहे हैं कि इनों ने इन से वेदानिक संस्ताओं को अपने हाथों की कटपुतली बना कर काम करना शुरू कर दिया है संसद में सच बोलने नहीं दिया जाता लेकिन ये जनता जनारदन है सच बोलेगी आप सच की आवाज को दबाने पाएंगे हमें उस पर जाना ही नहीं है कि संसद में वापसी हो या ना हो लेकिन जनता आपकी जूट भरे छल कपट इनको समझ चुकी है समझ चुकी है जनता कि आप वोट की राजनीती करते हैं आप वोटों की राजनीती के लिए सांपरदाइक दंगे भड़काते हैं आप वोटों की राजनीती के लिए हार में जाकर कह रहे हैं कि दुवारा चोबीस में चुनवाईए उल्टा लटका देंगे हम चुक्राइब देखे हास्चस्पत बात नहीं लगती आपको आप एक पत्रकार है मैं आप इसे पूछना चाहती हूँ क्या आप पिछले आठ सालों में स्वतंत्र है क्या निश्पक्षता से अपनी बात कह पाते हैं मुझे लगता है कहीं कहीं ना कहीं आपको भी वो डंडा नजर आता है जो आपके उपर भी सरके उपर खड़ा होता है इसलिए मुझे लगता है कि पत्रकार भाईयों को मैं कहना चाहूंगी मीडिया के सातियों को मैं कहना चाहूंगी आप साथ दीजिए लोगतंत्र को जिंदा रखिए जनता की आवाज को जिंदा रखिए जनता जनारदन को ज होते हैं ये भी आपने देखा तो आवाज उठाए आए हमारे साथ और मेडिया के सातियों से दर्ख्वास्त करूंगे कि आप भी हमारे साथ आए अमित्शाक जी का जो बयान है वो राम नब्मी पर जो लोग हिंसा कर रहे हैं उनके लिए था और कह रहीं कि वो उन लोगों को राजनीती करते हैं ये धर्म के नाम पर आपकी भावनाओं के साथ ब्लैक मेल करके आपकी इमोशनल ब्लैक मेल करके मैं नाम दूंगी इसको इमोशनल ब्लैक मेल करके आपसे वोट हासिल करना चाते हैं लेकिन जनता जनारदन समझ गई है कि कब तक हम भावनात्मक ब्लैक म पांगते हैं लेकिन करते कुछ नहीं है चोबिस में आप मीडिया पत्रकार बंदू है यहां जनता जनारदन का जो सहलाब उमढ़ रहा है जो जनता की भावनाएं हैं जो जनता को समझ में आने लगा है कि हम ठगे गए हैं हम छले गए हैं हम जूट और फरेब की जाल में फसे आई बिए नहीं तो जबस्क्राइब नाव इन प्रेस्ट अपेल है नेवर ब्स न अप्डेट